जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आषाढ़ अमावस्या साल 2022 में कब मनाई जाएगी, 28 जून को या फिर 29 जून को। इसकी सही तारीख बताऊंगी कि आपको आषाढ़ अमावस्या का व्रत और पूजा कब करनी है। साथ ही आपको पूजा का शुभ मुहूर्त भी बताऊंगी और इसकी संपूर्ण पूजा विधि क्या है इसकी भी जानकारी दूंगी। इसके अलावा हम आपको बताएंगे आषाढ़ अमावस्या का एक चमत्कारी उपाय जिसे करके आप अपना सोया भाग्य जगा सकते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल World Best Magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस समय आषाढ़ का महीना चल रहा है। धार्मिक दृष्टि से आषाढ़ मास में पड़ने वाली अमावस्या तिथि का बहुत अधिक महत्व है। अमावस्या तिथि हर महीने के कृष्ण पक्ष की अंतिम तिथि को कहते हैं। आपको बता दें कि आषाढ़ मास की अमावस्या को हलहारिणी अमावस्या और आषाढ़ी अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन हल और खेतों में उपयोग होने वाले उपकरणों की पूजा की जाती है। इस दिन किसान विधि विधान से हल पूजन करके ईश्वर से हरी भरी फसल बनी रहे ऐसी कामना करते हैं। इसके साथ ही अमावस्या तिथि को पितरों का श्राद्ध करने एवं तर्पण करने के लिए भी अत्यंत शुभ दिन माना जाता है। इसके लिए आषाढ़ मास की अमावस्या काफ़ी विशेष रहती है, क्योंकि इसी महीने में चतुर्मास भी लग जाता है और चतुर्मास में तर्पण का विशेष प्रावधान होता है। कहा जाता है कि चतुर्मास में पृथ्वी लोक की देखभाल भगवान शिव जी करते हैं। दोस्तों, इस दिन पवित्र नदी में स्नान एवं दान पुण्य भी किया जाता है। इससे पितरों का आशीर्वाद मिलता है, जिससे घर में धन वैभव की वृद्धि होती रहती है। और हो सके तो अमावस्या के दिन फलाहारी व्रत रखना चाहिए। साथ ही अपनी सामर्थ्य के अनुसार किसी जरूरतमंद को दान भी देना चाहिए। दान देने से पुण्य की प्राप्ति होती है और मृत्यु के बाद मोक्ष मिलता है। दोस्तों, इस दिन किसी पवित्र नदी या जलाशय अथवा कुंड में स्नान करें या आप घर पर ही अपने नहाने वाले पानी में थोड़ा गंगा जल मिलाकर स्नान कर लें और स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद एक तांबे के लोटे में शुद्ध जल भरें, उसमें लाल चंदन और लाल पुष्प डालकर भगवान सूर्य नारायण को जल अर्पित करें। इसके बाद अपनी यथाशक्ति के अनुसार किसी ब्राह्मण या गरीब को दान दक्षिणा दें। अमावस्या के दिन पितरों की आत्मा की शांति के लिए उपवास रखना चाहिए।
इसके अलावा आप अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ पर सुबह जल चढ़ाएं और शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं। साथ ही जरूरतमंद को अन्न, वस्त्र और धन का दान दें। ऐसा करने से आपका भाग्य उदय होगा और पितरों का आशीर्वाद भी मिलेगा। दोस्तों, आषाढ़ अमावस्या को रात में घर के चारों ओर दीपक जलाएं। ऐसा करने से लक्ष्मी माता का वास आपके घर में सदा सर्वदा बना रहेगा। चलिए अब जानते हैं कि आषाढ़ अमावस्या पे ऐसे कौन से काम हैं जो आपको नहीं करने चाहिए। तो आपको बता दें कि आषाढ़ अमावस्या के दिन खेतों में हल जोतना नहीं चाहिए। इसके अलावा इस दिन क्रय विक्रय और शुभ कामों को भी नहीं करना चाहिए। साथ ही इस दिन मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों, आषाढ़ अमावस्या के दिन घर में किसी प्रकार की गंदगी भी नहीं होनी चाहिए। चलिए अब जानते हैं कि साल 2022 में आषाढ़ अमावस्या का पर्व कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि आषाढ़ अमावस्या 29 जून 2022 दिन बुधवार को होगी। अमावस्या तिथि की शुरुआत 28 जून 2022 की सुबह पाँच बजकर बावन मिनट पर हो जाएगी और अमावस्या तिथि की समाप्ति 29 जून 2022 की सुबह आठ बजकर इक्कीस मिनट पर होगी। तो उदया तिथि की मान्यता के अनुसार आषाढ़ अमावस्या 29 जून 2022 दिन बुधवार को मनाई जाएगी। दोस्तों, आषाढ़ अमावस्या का व्रत 29 जून 2022 दिन बुधवार को रखा जाएगा और व्रत का पारण 30 जून 2022 को होगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।